नमस्ते प्रियजनों, RightView Astro चैनल पर आपका स्वागत है। इस राशिफल की खास बात यह है कि इस राशिफल में सबके लिए अच्छा है। शुक्र का यह गोचर सबके लिए खुशियां देने वाला है, लेकिन खुशी का कारण सभी के लिए अलग-अलग रहेगा। इसलिए सभी राशियों के बारे में सिर्फ अच्छी-अच्छी बातें ही होंगी, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आपके जीवन में ये 25 दिन सिर्फ अच्छे ही रहेंगे, क्योंकि ये राशिफल सिर्फ शुक्र के गोचर पर आधारित है। अन्य ग्रहों के राशि गोचर अनुसार अच्छा बुरा प्रभाव इसके साथ ही आप अनुभव करने वाले हैं। आपको मेरे इसी चैनल पर अन्य ग्रहों के राशि परिवर्तन से जुड़े वीडियो भी अवश्य देखने चाहिए। इस राशिफल में सिर्फ शुक्र के प्रभाव से इन 25 दिनों में आपके जीवन में क्या-क्या अच्छा हो सकता है ये आप जानने वाले हैं। अब ये अच्छा मतलब क्या होगा? इसका सीधा उत्तर है शुक्र से दर्शाए जाने वाले विषयों में अच्छा होगा। इसलिए संक्षेप में शुक्र से क्या-क्या देखते हैं इसे समझिए। शुक्र मुख्यतः दाम्पत्य जीवन और प्रेम जीवन का कारक है। मौज मस्ती, भोग विलासिता, ऐश आराम, आकर्षण और शौकीन मिजाज का कारक शुक्र ही है। वो सभी बातें जो इस भोग्य जीवन में अधिकतर लोगों के सपने होते हैं, वो लगभग सभी बातें शुक्र दर्शाता है। सभी तरह की कला, मैनेजमेंट, अरेंजमेंट और एंटरटेनमेंट का कारक भी शुक्र ही माना जाता है। अब आप समझ सकते हैं खुशियां कैसे हो सकती है, और ये खुशियां इसलिए मिलेंगी क्योंकि अभी शुक्र अपनी स्वराशि में रहेंगे। शुक्रदेव 18 जून से 13 जुलाई तक वृषभ राशि में गोचर करेंगे, इसलिए इस राशिफल का प्रभाव इन 25 दिनों के लिए रहेगा। लेकिन राशिफल जानने से पूर्व एक महत्वपूर्ण बात है। अगर आप राशिफल को सटीकता से समझना चाहते हैं तो अपनी जन्म राशि के साथ लग्न राशि अनुसार भी अवश्य देखा करें, क्योंकि मैं जो भी राशिफल बताता हूं वो जन्म राशि और लग्न राशि अनुसार ही रहता है। अगर आपको जन्म राशि की जानकारी नहीं है, सिर्फ तभी आप नाम राशि अनुसार देख सकते हैं। अब बात करते हैं तुला राशि की। तुला राशि वालों को शुक्र का यह गोचर कैसा रहेगा? आपके राशि स्वामी शुक्रदेव आपकी राशि से अष्टम भाव में गोचर करेंगे। यह भाव शारीरिक पीड़ा, दुर्घटना, मृत्यु से संबंधित विषय, गुप्त धन वगैरह का है। इस भाव में शुक्र का गोचर वैसे भी शुभ होता है। अभी तो स्वराशि में रहने से और भी अच्छा रहेगा। इस कालखंड में अकस्मात आपको खुशियां मिलने वाली है। आपकी सोच से अधिक भोग विलासिता का आनंद आप उठा सकते हैं। इस गोचर काल में आप ऐश आराम करेंगे। आपको आसानी से बहुत कुछ मिलेगा। बिना कोई मेहनत के आपको धन लाभ होगा। आकस्मिक बड़ा धन लाभ हो सकता है। पैतृक संपत्ति प्राप्त हो सकती है। सरप्राइज गिफ्ट भी मिलेगा। बिना सोचे समझे खुशियां खुद चलकर आपके पास आएंगी।
बड़ी धनराशि या महंगी ज्वेलरी अकस्मात आपके हाथ लग सकती है। गुप्त धन मिलेगा। जो बातें इस भाव से दर्शाई जाती है, मतलब जीवन की अनिष्टताओं से संबंधित क्षेत्र में अगर आप कार्यरत होंगे तो उसमें भी आपको अच्छे अवसर प्राप्त होंगे। अकस्मात बड़ा सकारात्मक बदलाव इस गोचर काल में आप अनुभव करेंगे। अगर आप किसी रिसर्च से जुड़े होंगे, कोई संशोधन कार्य कर रहे होंगे, तो आपको उसमें भी बड़ी सफलता मिलेगी। आप जो ढूंढ रहे थे उससे ज़्यादा, जिसके बारे में आपने सोचा भी नहीं था, ऐसा कुछ आपको मिल सकता है। अब बात करते हैं वृश्चिक राशि की। वृश्चिक राशि वालों को शुक्र का यह गोचर कैसा रहेगा? शुक्रदेव आपकी राशि से सप्तम भाव में गोचर करेंगे। यह भाव दाम्पत्य जीवन, पार्टनरशिप, कोर्ट केसेस वगैरह दर्शाता है। ऐसी बातों को लेकर आपको शुभ फल मिलने वाले हैं। मतलब अविवाहितों के लिए यह गोचर बहुत अच्छा है। जो प्रेम जीवन में थे वो विवाह बंधन में बन सकते हैं। अच्छे और प्रिय लोगों से आपके रिश्ते जुड़ेंगे। आपके सपनों का, आपका मनचाहा जीवन साथी आपको मिल सकता है। आपके दाम्पत्य जीवन में चल रहे विवाद समाप्त होने की खुशी आपको मिल सकती है, लेकिन इसके लिए खर्च करना होगा। जीवन साथी को मनाने के लिए महंगा गिफ्ट दिलाना होगा। खर्चा करने पर ही आपके दाम्पत्य जीवन में खुशहाली लौटेगी। इस दौरान आपके ससुराल में भी आपका मान सम्मान होगा। पार्टनरशिप के व्यवसाय में प्रगति होगी और अच्छा धन लाभ भी होगा। इस गोचर काल में पार्टनरशिप में नया व्यवसाय शुरू हो सकता है। आपके व्यापार में कोई मनपसंद डील हो सकती है। इसके साथ ही इस कालखंड में विरोधियों से आप समझौता कर सकते हैं। विरोधियों को शांत करने के लिए आपको थोड़ी एडजस्टमेंट करनी होगी, लेकिन ऐसा करने पर विवाद सुलझने से आप खुश रहेंगे। इस कालखंड में विवाह कार्य के लिए खर्चे हो सकते हैं। कुछ लोग अय्याशी के लिए, मौज मस्ती के लिए खर्चा कर सकते हैं। अब बात करते हैं धनु राशि की। धनु राशि वालों को शुक्र का यह गोचर कैसा रहेगा? शुक्रदेव का यह गोचर आपकी राशि से षष्ठ भाव में होगा। यह भाव नौकरी, रोग और शत्रुओं का है। इस भाव में शुक्र का गोचर शुभ तो नहीं होता, लेकिन इस गोचर में शुक्र के कुछ शुभ फल आपको अवश्य मिलेंगे। आपके कुछ प्रॉब्लम सॉल्व होने की खुशी आपको मिल सकती है। आपको खुशियां तो मिलेंगी, लेकिन आपको नियंत्रण में भी रहना होगा। गलत आदतों से बचना होगा। विशेषतः पुरुषों को इस गोचर काल में संभलने की आवश्यकता है। स्त्रियों को भी मेकअप वगैरह करते से सावधानी बरतनी होगी।
इस गोचर काल में आपकी आकर्षकता आपके शत्रुओं को भी आकर्षित कर सकती है। इस कालखंड में आपके शत्रु भी आपसे प्रेम भाव दर्शा सकते हैं, या इस कालखंड में जो प्रेम भाव दर्शा रहे हैं वो आगे चलकर आपसे शत्रुता कर सकते हैं। इसलिए आपको खुशियां तो मिलेंगी, लेकिन आपको ऐसी खुशियों में सावधान भी रहना है। ये गोचर आपके जॉब के दृष्टि से शुभ है। आपके मनपसंद क्षेत्र में आपको जॉब मिल सकती है। जॉब में अच्छा माहौल रहने से जॉब को लेकर आप खुश रहेंगे। आपके कार्य क्षेत्र पर कुछ एंटरटेनमेंट के समारोह का आयोजन हो सकता है और इसमें आपके क्रिएटिविटी की, आपके मैनेजमेंट की प्रशंसा हो सकती है। पैसों के लेन देन के व्यवहारों में भी आपको बड़ा लाभ होगा। ब्यूटी पार्लर के क्षेत्र में कार्यरत लोगों को अच्छी धन प्राप्ति होगी। अब बात करते हैं मकर राशि की। मकर राशि वालों को शुक्र का यह गोचर कैसा रहेगा? शुक्र का गोचर आपकी राशि से पंचम भाव में होगा। यह भाव संतान, ज्ञान और प्रेम का है। यह भाव आपकी रुचि भी दर्शाता है और आपकी राशि के लिए वैसे भी शुक्र सर्वाधिक शुभ फलदायी होता है। इसलिए इस गोचर काल में आप बहुत खुश रहने वाले हैं और खुशियां मनाने वाले भी हैं। जिसमें आपको खुशी मिलेगी वही आप करने वाले हैं। आपकी संतान की ओर से भी आपको खुशियां मिलेगी। आपकी संतान प्राप्ति की इच्छा पूर्ण हो सकती है। संतान के प्रति खुशियां मनाने के लिए आप किसी समारोह का आयोजन कर सकते हैं। इस गोचर काल में आपके प्रेम जीवन में मधुरता कुछ ज़्यादा ही रहेगी। आपके मनपसंद प्रिय लोगों से आपकी करीबियां बढ़ेंगी। अच्छे लोगों से मित्रता होगी। नए प्रेम संबंध स्थापित हो सकते हैं। आपके प्रेम जीवन में अगर कुछ दूरियां बढ़ी होंगी तो वो भी इस गोचर में समाप्त होगी। इस गोचर काल में आप अपने रुचि के क्षेत्र में ज़्यादा समय बिताओगे। आप अपने शौक पूरे कर सकते हैं। इसके साथ ही कला संगीत के क्षेत्र में कोई खास उपलब्धि होगी। कला, साहित्य, अभिनय के क्षेत्र में आपके ज्ञान में वृद्धि होगी। कला क्षेत्र में कार्यरत लोगों के लिए यह गोचर बहुत अच्छा है। इस क्षेत्र में आपकी उपलब्धियों के कारण आपको पुरस्कार मिलेगा। इस कालखंड में आपके कुछ खास सपने पूर्ण हो सकते हैं। अब बात करते हैं कुम्भ राशि की। कुम्भ राशि वालों को शुक्र का यह गोचर कैसा रहेगा? शुक्रदेव का यह गोचर आपकी राशि से चतुर्थ भाव में होगा। यह भाव घर, भूमि, वाहन और भौतिक सुख दर्शाता है। शुक्र आपकी राशि से भाग्येश भी है। इस गोचर में शुक्र आपके लिए राजयोग में रहेंगे, इसलिए शुक्र का यह शुभ गोचर आपके लिए सर्वाधिक शुभ है। इस गोचर काल में आप सभी तरह की सुख सुविधाओं का उपभोग लेंगे।
नई फोर व्हीलर या नया घर आप खरीद सकते हैं या ऐसे ही महंगी गाड़ियों का, बड़े घर में सुख सुविधाओं का आनंद आपको अवश्य मिलेगा। बहुत ही खुशी के माहौल में आप कुछ समय बिता सकते हैं। आपके प्रिय लोगों के साथ भी कुछ समय बिताने का अवसर आपको प्राप्त होगा। आपके आसपास आपके चाहने वाले लोग ज़्यादा रहेंगे। आपके दाम्पत्य जीवन को लेकर आप खुश रहेंगे और आपकी माता की ओर से भी आपको खुशियां मिलेगी। इस कालखंड में जमीन जायदाद प्राप्त हो सकती है। आपका मान सम्मान बढ़ेगा। राजनेताओं के लिए यह गोचर काल बहुत भाग्यदायी है। रियल एस्टेट, आर्किटेक्ट, वाहन, सुख सुविधाओं की महंगी चीजें, ऐसे क्षेत्र में अगर आप व्यापार व्यवसाय करते होंगे तो उसमें आपको बहुत ज़्यादा लाभ होगा। इस क्षेत्र में आपको अच्छे अवसर प्राप्त होंगे। आपके घर में भी इस दौरान खुशियों का और प्रेम भरा माहौल रहेगा। अब बात करते हैं मीन राशि की। मीन राशि वालों को शुक्र का यह गोचर कैसा रहेगा? शुक्रदेव आपकी राशि से तृतीय भाव में गोचर करेंगे। यह भाव आपके प्रयास, प्रचार और परिवर्तन का है और इस भाव से आपके भाई बहन और पड़ोसी भी देखे जाते हैं। शुक्र के इस गोचर में आपके भाई बहनों से, आपके पड़ोसियों से आपके रिश्ते अच्छे रहेंगे। जीवन साथी हो या लव पार्टनर, आप किसी को भी मना सकते हैं। अगर कुछ अन्य लोग भी आपसे नाराज चल रहे होंगे तो इस कालखंड में उनसे भी आपके रिश्ते सुधरेंगे। मित्रों से आपको सहयोग मिलेगा, आपकी शत्रुता समाप्त होगी। आपके मिलनसार व्यवहार से, आपके प्रेम भरे प्रयासों से लोग प्रभावित होंगे। आपके कुछ खास कामों के कारण आपकी प्रशंसा होगी। सोशल मीडिया पर आपको शुभ संदेश प्राप्त होंगे। आपके कला गुणों के कारण, आपके किसी खास क्रिएटिव कार्यों के कारण आपका मान सम्मान होगा। आपके कला गुणों में वृद्धि होगी और आप अपने कला गुणों को प्रदर्शित करने का प्रयास भी करेंगे। इस गोचर काल में आपको कोई खुश खबर अवश्य मिलेगी। इस कालखंड में आप खुशियां मनाने वाले हैं। अपने खास प्रिय लोगों के साथ पार्टी कर सकते हैं, मौज मस्ती कर सकते हैं। आपके नित्य जीवन से अलग थोड़ा मूड ठीक करने के लिए आप पिकनिक पर जा सकते हैं। इस गोचर काल में आपको खुश करने वाला कोई बदलाव आप महसूस करेंगे। इस तरह से शुक्रदेव के इस गोचर काल में आप सभी का अनुभव रहेगा। सभी के स्वास्थ्य और सुख समृद्धि की शुभ कामनाओं के साथ विदा लेता हूं। अभी के लिए इतना ही। RightView Astro चैनल देखते रहिए, सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट भी कीजिए। धन्यवाद।